नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे अच्छे अच्छे खाने का लुत्फ़ भी ले रहे होंगे। तो आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Khao Banao Kitchen में। रोज़ का वही सेम नाश्ता खाकर अगर आप भी बोर हो चुके हैं तो फिर सुबह का नाश्ता हो चाहे फिर बच्चों की टिफ़िन हो, ये नाश्ता आप ज़रूर ट्राई करें। ये सिर्फ दस मिनट में बनके तैयार होता है और ये सिर्फ घर के जो घर में सामान है इसी से ही तैयार किया हुआ नाश्ता है। इसके लिए हमें बाहर से कुछ भी लाने की भी ज़रूरत नहीं है और ये बहुत ही लाजवाब बनके भी तैयार होता है। इसे आप एक बार बनाएंगे तो हफ्ते में इसे चार बार आप ट्राई करना चाहेंगे। तो चलिए हम नाश्ता बनाने की ओर चलते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम एक बाउल में लेंगे आधा कटोरी दही। दही दही हम ताज़ी ही लेंगे, सॉफ्ट वाली, खट्टी वाली दही ज़्यादा खट्टी नहीं लेंगे। और इसके अंदर हमने कुछ सब्जियां चॉप करके डालनी है। तो जो भी सब्ज़ी हो आप अपने मन मुताबिक सब्ज़ी ले सकते हैं और जो न डालना चाहें उसे स्किप भी कर सकते हैं। तो हमने एक चॉपर में एक गाजर को छोटे पीस में काट करके डाल लिया हुआ है। इसके बाद हमें एक प्याज को भी टुकड़ों में काट करके इसे बारीक चॉप करेंगे। इसमें हम सब्जियां बिल्कुल ही बारीक बारीक ही चॉप करके डालेंगे, बड़ी बड़ी सब्जियां नहीं डालेंगे। तो हमने गाजर और प्याज को चॉप कर लिया हुआ है। आ, मैं दिखा रही हूँ कि हमने इसे बारीक चॉप किया हुआ है। अब हम इसे दही के अंदर में मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम चॉपर में डालेंगे छः से सात बीन्स। अगर आप बीन्स न डालना चाहें तो आप स्किप कर सकते हैं। और उसके बाद अपने टेस्ट के हिसाब से इसके अंदर हम हरी मिर्च डालेंगे। तो हमने दो ही हरी मिर्च डाली है। इसके बाद एक शिमला मिर्च को हम चॉप करके डालेंगे। तो सारी चीज़ों को डालने के बाद इसे भी हम चॉप कर लेंगे बिल्कुल ही बारीक सा। इसे भी चॉप करने के बाद उसी दही में हम इसे भी मिक्स कर लेंगे। तो इसके अंदर सब्जियां आप अपने मन मुताबिक डाल सकते हैं, चाहे कोई भी सब्जियां, और इसे कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो अब हम अपनी आंच पे चढ़ाएंगे एक तड़का पैन और इसके अंदर डालेंगे दो चम्मच देसी घी। और सबसे पहले इसके अंदर डालेंगे वन पिंच हींग और इसके बाद डाल देंगे तीन लाल मिर्च। हमने गोल वाली लाल मिर्च डाली है। और इसके बाद छः से सात कड़ी पत्ते डाल लेंगे। और इस जब सारी चीज़ें अच्छे से पक जाएंगी तो उसके अंदर हम दो चम्मच राई डाल देंगे। ये हमने बड़ी वाली राई डाली हुई है। तो तड़का मेरा हो गया है। तो इसके अंदर हम आधा तड़का ही डालेंगे और आधा तड़का हमने चटनी इसके साथ खाने के लिए बनाएंगे तो उसके लिए बचा रखा है। तो अब इसके अंदर हम स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे और सारी सब्जियों को दही के अंदर खूब बढ़िया से मिक्स करेंगे। आप देख रहे होंगे कि इसके अंदर हमने ज़रा भी पानी नहीं डाला हुआ है दही के अंदर में। तो दही के अंदर पानी एकदम नहीं डालना है क्योंकि सारी सब्जियां दही में मिक्स होने के बाद, नमक वगैरह डालने के बाद पानी छोड़ती हैं। तो अब हम लेंगे एक कटोरी Vermicelli. ये हमने चावल वाली Vermicelli ली हुई है। तो इसके अंदर, दही के अंदर हम इसे डाल करके मिक्स करेंगे खूब बढ़िया से।
तो जब Vermicelli को आप दही के अंदर में मिलाएंगे तो देखेंगे कि सारी दही सोख कर गई और धीरे धीरे से Vermicelli फूलती जाएगी। तो इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसे पाँच से सात मिनट के लिए रख देंगे रेस्ट के लिए, जिससे कि Vermicelli खूब अच्छे से फूल जाए। तो इसे हम एक ढक्कन से ढक देंगे पाँच से सात मिनट के लिए। और पाँच से सात मिनट बाद आप खोल के जब देखेंगे तो Vermicelli काफ़ी अच्छे से सोख होकर के फूल जाएगी। तो मैं दिखा रही हूँ कि काफ़ी अच्छे से ये फूल चुकी है। तो ये एकदम परफेक्ट सी फूल चुकी है। अब इसे हम उठा करके क्या करेंगे कि चेक करेंगे। तो इसे चेक करने के लिए हम एक Vermicelli को इस तरह से दबा करके देख लेंगे। अगर ये दब रही है तो समझ लीजिए Vermicelli काफ़ी अच्छे से फूल चुकी है। अगर न दब रही हो तो इसे दो चार मिनट के लिए और रेस्ट के लिए रख दें ताकि ये अच्छे से फूल जाए। फूल जाएगी तभी इसका नाश्ता बढ़िया से बन के तैयार होगा, नहीं तो कड़ी कड़ी रह जाएगी अगर Vermicelli तो अच्छे से नहीं बनेगा नाश्ता। तो अब इसके अंदर हम थोड़ी सी हरी कटी धनिया डाल के भी अच्छे से मिला लेंगे। तो अगर आप दही के अंदर में Vermicelli थोड़ी ज़्यादा मात्रा में अगर पड़ जाए तो आप उसके अंदर एक से दो चम्मच पानी भी मिक्स कर सकते हैं। नहीं तो अगर आप परफेक्ट मात्रा में दही और Vermicelli डालेंगे तो आपकी Vermicelli भी अच्छे से फूलेगी। तो अब नाश्ता बनाने के लिए हम लेंगे एक इडली की प्लेट और उसके अंदर में एक एक बूंद घी डाल के या तेल डाल करके इसे ग्रीस कर लेंगे और इसके बाद एक से दो चम्मच अपने बैटर को इस तरह से फैला देंगे सारे ही प्लेट के अंदर में। तो इस नाश्ते को हम भाप से पकाएंगे, इसमें हम ज़्यादा घी या तेल नहीं इस्तेमाल करने वाले हैं। तो इस नाश्ते का बैटर बनाते समय आप बहुत ही ध्यान रखें, अगर ये बहुत ज़्यादा गीला हो जाएगा तब भी नाश्ता अच्छा नहीं बनेगा और अगर Vermicelli कड़ी रह गई नहीं मतलब सोख की दही के अंदर, तब भी नाश्ता अच्छा नहीं बनेगा। तो आप ये ज़रूरी ध्यान रखें इसका बैटर बनाते समय। तो अब हम अपनी आंच पे हमने इसे भाप लगाने के लिए एक इडली कुकर रखा हुआ है, इसके अंदर थोड़ा सा पानी रख के पानी में बॉयल आने लग गया हुआ है। तो अब हम अपनी तैयार की हुई प्लेट को, नाश्ते की प्लेट को इसके अंदर रख लेंगे और इसे दस मिनट के लिए पकने के लिए ढक देंगे। जैसे कि हम इडली पकाते हैं बिल्कुल सेम तरीके से इसे भी भाप लगाएंगे। तो दस मिनट बाद ढक्कन को खोल करके इसे चेक करेंगे, बिल्कुल ही इडली की तरह ही। अगर आप इसकी इडली पकाना चाहें तो इसके अंदर दो से तीन चम्मच पानी डाल के इसके अंदर इनो डाल दें तो ये बिल्कुल ही इडली की तरह भी बन जाएगी। तो चक्कू डाल के चेक करने के बाद अगर चक्कू में नहीं लग रहा है तो ये परफेक्ट सी पक गई है। अब प्लेट को बाहर निकाल के चम्मच की सहायता से सारे ही रेसिपी को हम बाहर निकाल लेंगे। तो सारे को ही हम बाहर निकालने के बाद अपनी आँच पे चढ़ाएँगे एक नॉन स्टिक तवा और इसके ऊपर डालेंगे एक चम्मच देसी घी और साथ में इसके ऊपर हम आधा चम्मच डालेंगे, छिड़क देंगे सांभर का मसाला और एक एक तैयार की हुई रेसिपी को हम इस तरह से तवा पर डाल लेंगे और इसे हम कुरकुरा होने तक अलटते पलटते हुए इसे ड्राई रोस्ट करेंगे। आप देखेंगे कि तवा पर ही ये काफ़ी अच्छे से कुरकुरी सी बिल्कुल ही टिक्की की तरह से सिक जाएगी। तो इसके ऊपर हल्की सी हम स्प्रिंकल कर देंगे लाल मिर्ची का पाउडर और इसे दोनों ही साइड से कुरकुरा होने तक हम इसे सेक लेंगे। तो मेरी एक रेसिपी बन करके तैयार हो गई है। तो आप देख रहे होंगे कि कितने कम घी तेल में और कितने कम सामान में बनके तैयार हो गई है। इसके ऊपर थोड़ी सी हरी कटी धनिया डाल लेंगे। अब हम अपनी दूसरी रेसिपी तैयार करेंगे, दूसरा नाश्ता। तो इसके लिए हमने लिया हुआ अप्पे मेकर और अप्पे मेकर के अंदर हम डालेंगे एक एक दो दो बूंद देसी घी और एक एक चम्मच हम नीचे में बैटर को, वही बैटर जो हमने तैयार किया हुआ था, सारे ही अप्पे मेकर की डिब्बियों में डाल के बीच में थोड़ा सा गड्ढा कर लेंगे, क्योंकि बीच में हम इसके अंदर थोड़ी थोड़ी चीज़ की क्यूब्स रख लेंगे। तो अब हम लेंगे चीज़ और इसकी हम छोटी छोटी सी क्यूब्स काट लेंगे इस तरीके से और काट करके सारे ही डिब्बियों के बीच में रख देंगे बैटर के अंदर में। अगर आपको चीज़ खाना पसंद ना हो तो आप डायरेक्ट भी इसे बना सकते हैं बिना चीज़ के भी, लेकिन बच्चों को चीज़ डाल के बहुत अच्छी लगती है तो इसलिए हमने इसके अंदर में चीज़ डाला हुआ है। और इसके बाद थोड़ा थोड़ा बैटर डाल के ऊपर से हम इसे कवर कर लेंगे और इसे पकाने के लिए हम गैस पे रख के इसे ढक देंगे पाँच मिनट के लिए। और जब ये एक साइड से पक जाएगी तो ढक्कन खोल के चम्मच की सहायता से इसे हम पलट लेंगे। तो इसे भी हम अलटते पलटते हुए बिल्कुल ही क्रिस्पी होने तक इसे सेकेंगे। तो आप देख रहे होंगे इसका कलर कि कितना क्रिस्पी सा लाल लाल सा दिखाई दे रहा है एक साइड से। अब इसे हम पलट करके दूसरी साइड से भी पकाएंगे। तो इसके ऊपर में सारा ही पलटने के बाद थोड़ा सा देसी घी हम और एक एक दो दो बूंद डाल लेंगे। तो घी डाल कर के इसे एक बार फिर से हम ढक लेंगे, ढक करके पकाएंगे जिससे कि दूसरी साइड भी ये काफ़ी अच्छे से पक सके। तो इसे अलट पलट करके बिल्कुल ही क्रिस्पी होने तक हम पकाएंगे। तो ढक्कन खोल करके इसे भी चारों ही साइड में पलटते हुए इसे पका लेंगे। तो आप देख तो फाइनली मेरा अप्पे भी पक चुका है। कितना बढ़िया दिखाई दे रहा है ये नाश्ता। मैं चम्मच में भी उठा करके दिखा रही हूँ। एकदम टेस्टी और देखने में भी अच्छा और बहुत जल्दी बनने वाला नाश्ता घर के सामान से ही बनके तैयार हुआ है।
तो नाश्ता तैयार करने के बाद इसके साथ खाने के लिए हम बनाएँगे एक चटनी। तो हम अपनी जार में डालेंगे एक छोटा बाउल रोस्टेड चना हमने डाला हुआ है बिना छिलके वाला। आपके पास अगर छिलके वाला हो तो वो भी चलेगा। और इसके अंदर हम डालेंगे दो चम्मच ड्राई कोकोनट पाउडर। आप चाहें तो ताज़ी नारियल भी डाल सकते हैं। और दो हरी मिर्च, वन पिंच हींग, एक छोटा चम्मच जीरा और स्वाद के अनुसार सादा और काला नमक मिला करके दोनों ही नमक डालेंगे। और साथ में खटाई के लिए दो चम्मच ताज़ी दही डाल के इसे बढ़िया से पीस लेंगे बारीक सा। तो पीसने के बाद ये अच्छे से बारीक सी पीस चुकी है चटनी। अब हम इसे एक बाउल में निकाल के जो हमने तड़का बैटर के अंदर में लगाने के लिए तैयार किया था, उसी तड़के को हमने आधा बचाया हुआ था। अब इस चटनी के अंदर में मिक्स कर लेंगे तो ये साउथ इंडियन चटनी भी तैयार हो चुकी है इसके साथ खाने के लिए। तो अब हम अपने नाश्ते को सर्व करेंगे। तो एक प्लेट के अंदर सबसे पहले हम अपना पहला वाला नाश्ता निकाल लेंगे और इसके बाद इसके साथ खाने के लिए हम धनिया पुदीने की हरी वाली चटनी डालेंगे प्लेट के अंदर में और साथ में जो दूसरी वाली चटनी हमने तैयार कर रखी है साउथ इंडियन चने और नारियल की चटनी को डालेंगे। आप चाहें तो इसके साथ टोमेटो केचप या जो भी चटनी आप खाना चाहें वो आप खा सकते हैं या कोई सॉस भी ले सकते हैं। तो अब हम तैयार किए हुए अप्पे को भी थाली में सर्व कर लेंगे। इसके बाद इसके ऊपर हम डालेंगे थोड़ी सी चीज़ क्यूब्स को इस तरह से ग्रेट कर लेंगे। आप चाहें तो इसे सादा भी एंजॉय कर सकते हैं, लेकिन हमने थोड़ा सा चीज़ ग्रेट किया हुआ है। साथ में ऊपर में थोड़ा सा सांभर मसाला डाल लेंगे और स्प्रिंग ऑनियन डाल के ये टेस्टी सा नाश्ता तैयार है। तो देखा आपने कितना कम तेल घी में और साथ ही में कम सामान से बन करके टेस्टी सा नाश्ता तैयार हो गया है। फिर इसे आप चाहे ब्रेकफास्ट में बनाएँ या बच्चों की टिफ़िन के लिए, ये छोटे बड़े सभी को खूब भाने वाला नाश्ता है। एक बार अगर आपने इसे बना करके सभी को खिला दिया तो यकीन मानिए आप हफ्ते में चार बार यही ट्राई करेंगे। तो आपको ये सिंपल से नाश्ते की रेसिपी कैसी लगी? अगर रेसिपी अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलिए। तो मिलते हैं फिर किसी और रेसिपी के साथ।